RBI यानी कि Reserve Bank of India के अंतर्गत असिस्टेंट पद पर ऑनलाइन फॉर्म निकला हुआ है और इसमें 950 पदों पर भर्ती की जाएगी। तो कैसे कैसे इस फॉर्म को अप्लाई करना है, कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं और क्या-क्या सारे प्रोसेस होंगे, कब एग्जाम होगा, एग्जाम के सिलेबस क्या होंगे, सारी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो लास्ट तक जरूर देखिएगा और एग्जाम सेंटर आप कहाँ भर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। डियर स्टूडेंट, यहाँ पर हम ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं जो रिलीज किया गया है RBI द्वारा, यानी कि Reserve Bank of India के द्वारा। तो यहाँ पर देख सकते हैं recruitment for the post of assistant, assistant के पद पर ये फॉर्म निकला हुआ है जिसमें कि 950 पोस्ट है। 950 पोस्ट पे आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आते हैं और एक एक चीज़ समझते हैं। पहले इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में आप यहाँ पर समझ लीजिए कि वेबसाइट का जो लिंक है वो कब से कब तक ओपन रहेगा। तो 17/2/2022 से लेकर के 8/3/2022 तक वेबसाइट का लिंक ओपन रहेगा और इसका पेमेंट, अ, के लिए जो डेट होगा वो 17/2/2022 से लेकर के 8/3/2022 तक, यानी कि सेम डेट तक ही रहेगा जितना ड्यूरेशन वेबसाइट ओपन रहेगी। Schedule for online pre exam के लिए आपका जो शेड्यूल होगा वो 26-27 मार्च 2022 को, और उसके बाद ऑनलाइन मेन टेस्ट जो होगा उसके लिए मई 2022 तक का डेट होगा, जो कि टेंटेटिव है। टेंटेटिव का मतलब ये आगे पीछे हो सकता है, आगे तो नहीं, लेट हो सकता है अगर कोविड वगैरह आ गया तो। आगे बढ़ लेते हैं डियर स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए बिल्कुल साफ क्लियर कर दिया गया है कि ये डेट जो है कि चेंज हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अप्लीकेशन को जो आपको ऑनलाइन करना है वो R B I dot O R G dot in पर करना है। आप बने रहिए, देखिए एक एक चीज़ मैं यहाँ पर समझाऊंगा, ठीक है, थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे और देखेंगे। ये जो ऑफिस नेम है और उसके बाद ये किस किस कास्ट के वाइज वैकेंसीज डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है अलग अलग के लिए, और नीचे जा कर के देखेंगे तो टोटल 950 है। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं डियर स्टूडेंट की आगे के क्या क्या चीज़ें यहाँ पर दिया हुआ है। जैसे ही हम इस नोटिफिकेशन को नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आगे आपको और भी चीज़ें देखने को मिलेंगी। थोड़ा सा और नीचे चलते हैं और यहाँ पर देखिए जो भी आपको इम्पोर्टेंट चीज़ें मिलेंगी, जैसे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है कि कौन-कौन से लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो इसमें सबसे बड़ी मेन चीज़ जो होती है वो एज होता है। तो एज देखिए डियर स्टूडेंट, एज जो है आपकी 20 साल से लेकर के 28 साल के बीच में अगर है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। मतलब कि जो बच्चे एयरफोर्स वाले हैं जिनकी एज ख़त्म हो गई है, लगता है कि सर एयर एज एक्सपायर हो गई है, अगर उनकी एज 20 साल हो गई है तो वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। 20 साल से लेकर के 28 साल तक के बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं। जो उनका डेट ऑफ बर्थ है वो एक दो हज़ार एक दो उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर के एक दो दो हज़ार दो के बीच तक का डेट होना चाहिए और ये दोनों डेट शामिल हैं। समझ में आ रहा है ना? एक दो उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर के एक दो दो हज़ार दो तक के बीच में अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस फॉर्म को इजीली भर पाएंगे। तो ये हो गया आपके लिए एलिजिबिलिटी।
अब यहाँ पर बात करते हैं कुछ, यहाँ पर देखिए छूट भी मिला है कैटेगरीज वाइज, ठीक है। तो ये एलिजिबिलिटी एज के लिए हो गया आपका। और उसके बाद थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि एजुकेशन क्वालिफाइंग क्या है, मतलब कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका यहाँ पर क्या मांगा हुआ है। तो एलिजिबिलिटी सॉरी एजुकेशन के लिए आपको 50 परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए किसमें, बैचलर में। बैचलर यानी अगर आप बीए किए हों या एमए किए हों, इनमें एटलीस्ट 50 परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए और ये कंप्लीट हो जाए जाना चाहिए एक दो दो हज़ार बाईस तक, ठीक है। ये नहीं कि सर अभी मेरा सेकेंड ईयर चल रहा है, मेरा फर्स्ट ईयर चलता है तो मैं भर सकता हूँ, नहीं। आपका जो ग्रेजुएशन है, ज़्यादातर बच्चे बीए ही करते हैं यहाँ पर, तो उनका 50 परसेंट होना चाहिए, या बीए या एमए जो भी ग्रेजुएशन है आपका 50 परसेंट में उसमें होना चाहिए। अब आते हैं सर, बात करते हैं यहाँ पर देखिए सिलेक्शन के लिए। सिलेक्शन स्कीम क्या होगा आपके लिए, तो एक एग्ज़ाम जो होगा आपका वो प्री होगा, प्री एग्ज़ाम होगा, जिसमें कि आपको इन तीन टॉपिक्स का आपको एग्ज़ाम देना होगा, जिसमें कि पहला है इंग्लिश, दूसरा है न्यूमेरिकल, तीसरा है रीजनिंग। तीनों के देखिए इंग्लिश में तीस क्वेश्चन, न्यूमेरिकल में पैंतीस और रीजनिंग में पैंतीस, पैंतीस पैंतीस क्वेश्चन, टोटल सत्तर क्वेश्चन होते हैं और इनका मार्क भी सत्तर है, यानी कि एक क्वेश्चन एक नंबर का। समय बहुत ही कम मिलता है इसमें डियर स्टूडेंट, साठ मिनट का समय मिलता है। साठ मिनट में आपको हंड्रेड क्वेश्चन करने होते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से भी कम का समय। लेकिन ध्यान देंगे क्वेश्चन बहुत ही इजी होता है, मतलब कि कैलकुलेटिव टाइप का होता है। जो न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन है वो समझिए कि जो नंबर सिस्टम वाला चैप्टर है आपका, और एलसीएम एचसीएफ और साधारण ब्याज वाला कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट, इनसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। और इसमें क्या होता है कि बहुत ही लॉजिकल रहता है, मतलब ऐसा रहेगा कि बिना पेपर पेन आप कर सकते हैं, मतलब उस टाइप का रहेगा। इसमें जिन जिन बच्चों का फास्ट मतलब बहुत तेज़ वो सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को, वो कर पाएंगे। और इंग्लिश में तो आपको पता ही है कि क्या चीज़ें आएंगी। खैर अब आते हैं मेन एग्जाम पर, ठीक है। मेन एग्जाम जो आपका होगा, इसको पास करने के बाद मेन वाला एग्जाम होगा, वो देखिए पांच टॉपिक्स पे होगा। उसमें होगा कि रीजनिंग का होगा, इंग्लिश का होगा, न्यूमेरिकल एबिलिटी का होगा, और उसके बाद जनरल अवेयरनेस का, कंप्यूटर नॉलेज का होगा। तो सभी के 40-40 क्वेश्चन होंगे, टोटल मिलाकर के 200 क्वेश्चन होगा और उनका मार्क्स भी 200 होगा और समय होगा 135 मिनट। 135 मिनट में आपको 200 क्वेश्चंस सॉल्व करने होंगे। इसको पास करने के बाद एक आपका लैंग्वेज टेस्ट होगा, आप देख सकते हैं। लैंग्वेज टेस्ट कैसा होगा था सर, देखिए लैंग्वेज टेस्ट वहाँ के लोकल भाषा के बारे में, मतलब क्योंकि अलग-अलग राज्यों में आपकी ये वैकेंसी है, तो अगर आपको उस पोस्ट पे जाना है तो वहाँ के लोकल लैंग्वेज की एक छोटा सा टेस्ट होगा, वो ईजिली बहुत ही आसान होता है, कर पाएंगे। जैसे मान लीजिए कि अहमदाबाद के लिए आप हैं तो गुजराती में होगा, भोपाल के लिए हैं तो हिंदी में होगा, चंडीगढ़ के लिए हैं तो पंजाबी और हिंदी में होगा। लोकल जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वहाँ के जो बैंक है ना, वहाँ के लोगों के लोकल जो उनकी भाषाएं होती है वो आपको आते रहना चाहिए, ठीक है।
तो उम्मीद है कि आप समझ पाए होंगे। तो थोड़ा सा और आगे बढ़ लेते हैं और कुछ प्रोसेस यहाँ पर देख सकते हैं। बात करते हैं सर पे स्केल की। मूल चीज़ तो यही है कि पेमेंट कितना मिलेगा सर, ये बता दीजिए। तो देखिए जो बेसिक पे है वो वो बीस हज़ार सात सौ है। बेसिक पे जो इसका है बीस हज़ार सात सौ, लेकिन रुकिए अभी घबराइए नहीं, इतना बड़ा पोस्ट है तो सर बीस हज़ार सात सौ नहीं, उसमें देखिए बहुत ही तमाम चीज़ें जुड़ी हुई हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि रूम रेंट आपको अलग से अलाउंस मिलेगा, ट्रांसपोर्ट का चार्ज अलग से मिलेगा, सारी चीज़ें आपको छोटा बड़ा मिला करके सब तीन पाँच करके यहाँ पर हाउस अलाउंस पंद्रह परसेंट मिलेगा। तो सारी चीज़ें मिला करके लास्ट में आपको पैंतालीस हज़ार पचास रुपये आपके अकाउंट में आएगा मंथली पेमेंट, समझ रहे हैं, पैंतालीस हज़ार पचास, पैंतालीस हज़ार पचास तक आपको पेमेंट मिलेंगे यहाँ पर मंथली। तो ये कुछ डिटेल्स रहे डियर स्टूडेंट, उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। अच्छा, बात कर लेते हैं एग्जाम सेंटर के बारे में, ठीक है। एग्जाम सेंटर के बारे में यहाँ पर साफ साफ मेंशन कर दिया गया है कि आप किस राज्य के हैं तो कहाँ पर आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि आप बिहार से हैं तो आपके एग्जाम सेंटर आरा हो सकते हैं, औरंगाबाद हो सकते हैं, मुजफ्फरपुर हो सकते हैं, पटना, गया, ठीक है, ये जगह है आपका, आप यहाँ पर एग्जाम दे सकते हैं। दिल्ली वाले जो दिल्ली राज्य से बच्चे हैं वो दिल्ली, फरीदाबाद, गाजियाबाद, ग्रेटर नोएडा, गुड़गांव और गोवा वाले परजी, पणजी। तो ये देखिए हरियाणा वाले जो बच्चे हैं उनका सेंटर अंबाला, हिसार, ये अपने हिसाब से चुन सकते हैं, ठीक है। झारखंड वाले बच्चे भी यहाँ पर भर सकते हैं, बोकारो में उनका सेंटर या रांची में। उसके बाद अगर हम बात करें पंजाब वाले बच्चे अमृतसर, यहाँ पर जोधपुर, लुधियाना और पटियाला सेंटर अपना डाल सकते हैं। आप देख सकते हैं अपने राज्य के हिसाब से आप अपना नज़दीकी सेंटर चूज कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश वाले बच्चे जो हैं वो आगरा, अलीगढ़, प्रताप, प्रयागराज, सॉरी बरेली, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, मुरादाबाद, मुजफ्फरपुर और मुजफ्फरनगर और वाराणसी अपना सेंटर चूज कर सकते हैं। तो ये डिटेल आपको कैसा लगा, कोई भी आपको जानकारी हो तो जो छूट रही हो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। डियर स्टूडेंट, फिलहाल के लिए बस इतना ही। चैनल पर नए तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बाकी भी जो अपडेट होगा मैं आपको बताता रहूँगा। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।